बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता वरुण धवन, उनकी कई सारी फ़िल्में ना पीछे फ्लॉप ही जा रही थी, कुछ अच्छा जा नहीं रहा था। तो उनकी आ गई है bhediya. movie का ट्रेलर आया है, पर ये क्या ओरिजिनल कॉन्सेप्ट है? चलिए हम साउथ की बात करते हैं, हॉलीवुड की बात करते हैं, जहाँ से लोग कॉन्सेप्ट को चुराते हैं। बॉलीवुड पर ऐसे सवाल उठते रहते हैं, पर मैं आपको बताऊंगा कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये बॉलीवुड का ही कॉन्सेप्ट उठाया गया है। कहाँ से उठाया गया, कैसे उठाया गया है, ये भी मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिए। साथ में इस ट्रेलर का एक अच्छा सा रिव्यू भी करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो जी हाँ, bhediya आ गए हैं। तो जब इसकी शूटिंग शुरू हो गई थी ना, सच मानिए वो दिमाग में था कि हाँ इच्छाधारी वाला कुछ तो होगा। जिस तरह से बॉलीवुड अब नई सोच के साथ आ रहा है तो कुछ तो अलग होगा। पर हाँ, इतना कह सकते हैं कि बढ़िया था ट्रेलर, बढ़िया लगा ओवरऑल। इसमें कृति सेनन है और इस ट्रेलर को भी बहुत सही समय पर लॉन्च किया गया है, क्योंकि वरुण धवन को 10 साल पूरे हो चुके हैं इंडस्ट्री में। इस उपलब्धि पर ही फैंस को ये तोहफा दिया गया है जो उनके फैंस हैं। तो आम आदमी से इच्छाधारी bhediya बनने की एक स्टोरी है। तो जियो स्टूडियो द्वारा लाई गई इस movie में पहले करते हैं कुछ इम्पोर्टेंट बातें। तो राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता निरेन भट्ट, उन्होंने ही इस कहानी को लिखा है। फिल्म को जियो स्टूडियो और मैडॉक फिल्म ने मिलाकर प्रोड्यूस किया है। ये फिल्म देश भर में 25 नवंबर को रिलीज की जाएगी इसी साल। फिल्म में खतरनाक सीन तो आपको दिखाई दिए हैं, बढ़िया ग्राफिक भी दिखाई दिए हैं, और इसके साथ ही शुरू हो गई है आदि पुरुष की 500 करोड़ वाले कार्टून की ट्रोलिंग एक बार फिर। और दर्शकों को ये फिल्म कितनी ज़्यादा पसंद आएगी, इसका एक सीधा सा एग्जाम्पल यही है, आप ये movie थ्री डी में देख सकते हैं। और मैं आपको यही बोलना चाहता हूँ कि क्या आप जो bhediya है वो हमको मोबाइल में भी bhediya दिखा, जब हम थ्री डी में देखेंगे तो क्या वो हमको डायनासोर दिखेगा?
तो क्या वो
नहीं, ऐसा मैं नहीं कह रहा। ऐसा तो ओम राउत जी ने कहा था ना कि जो आपको चमगादड़ नकली दिख रहा है, मोबाइल में अच्छा नहीं दिख रहा, तो वो थ्री डी में अच्छा लगेगा। तो मैंने सोचा शायद अगर वो हो सकता है हमको ड्रैगन लगे तो शायद ये भी कुछ लग सकता है। चलो कहाँ की बात कहाँ ले गया, चलो छोड़ते हैं, आते हैं ट्रेलर पर वापस। बाकी आप टू डी में इसे एंजॉय कर सकते हैं, जिनके पास जितना बजट है उस हिसाब से। इस फिल्म में कृति सेनन और वरुण धवन एक साथ फिर से दिखाई दे रहे हैं। इससे पहले वो दिलवाले में नजर आए थे, जिसका मेरे ख्याल से तो दिवाला निकल ही गया था। इस फिल्म के डायरेक्टर अमर कौशिक हैं। इन्होंने इससे पहले स्त्री, रूही इन जैसी ही फिल्मों को डायरेक्ट किया था। और सुनने में यही आ रहा है कि ये एक यूनिवर्स बना रहे हैं, भूतों वाला यूनिवर्स, मतलब हॉरर यूनिवर्स यार। तो अच्छी बात है, इसमें स्त्री भी है, रूही भी ऐड हो गई है, अब bhediya भी ऐड हो जाएगी। बातें ये भी हैं, स्त्री का दूसरा भाग आएगा और स्त्री का एक प्रीक्वल भी आएगा, मतलब स्त्री स्त्री बनी कैसे, समझ रहे हो ना कि वो भूत बनी कैसे, उसकी भी कहानी डिटेल में बताई जाएगी। उसके बाद दो फिल्में और हैं, इसके ऊपर हम डिटेल में वीडियो लाएंगे, अगर आप चाहते हो तो कमेंट करके बता देना। बात करते हैं इसके ऊपर और। तो ट्रेलर की शुरुआत में ही सोते हुए दिखते हैं वरुण धवन, जिसके बाद जानवरों की डॉक्टर की भूमिका निभा रही कृति सेनन और वरुण धवन के दोस्त उन्हें उठाने की कोशिश में नजर आते हैं। ट्रेलर में मजेदार डायलॉग है, कॉमेडी है, फिल्म आपको काफी मजेदार सीन प्रोवाइड करेगी, बहुत ही मजेदार। और डिटेलिंग तो भाई साहब अलग सी है। मुझे बीच में ना स्पाइडरमैन वाली फीलिंग आने लगी थी क्योंकि जब वो मक्खी उसके कान के पास से उड़ के जाती है और बाद में वरुण धवन उसको पकड़ लेते हैं मक्खी को एकदम अपनी मुट्ठी में, तो मुझे वही स्पाइडरमैन वाली वाइब आने लगी, क्योंकि स्पाइडरमैन को भी फिर ऐसे ही फील होता है ना, हर एक बारीकी चीज़ उसको सुनाई पड़ती है और अगर कोई कहीं पे खांस भी रहा होगा कितनी ही दूर, तो वो भी उसको ऐसा फील हो रहा है जैसे उसके पास में कोई है और उसके सिर पर कोई कुछ हरकतें कर रहा है। खा क्या रहा है, पी क्या रहा है, कितना खा रहा है, कितना पी रहा है, क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, इन सब चीज़ों के बारे में उसकी चॉइस, उसका टेस्ट एकदम बदल गया है।
तो
हाँ, मुझे फर्स्ट रिएक्शन जो मेरा था, जो मेरे दिमाग में आया वो यही था कि हाँ यार स्पाइडरमैन वाला थोड़ा सा फीलिंग आया मेरे को। पर स्पाइडरमैन के तो हाथ में काटा था ना, इसके तो <laughs> डबल ब्रेड को ही खा गया bhediya, वहां पर काटा है। हाँ समझ रहे हो ना, फिल्म में कॉमेडी आपको दिखेगी, क्योंकि अगर ये वही हॉरर यूनिवर्स है तो स्त्री मूवी बहुत मज़ेदार थी।
पिछवाड़े पे।
रूही एवरेज थी, कहानी बचकाना थी उसकी, पर चलो कोई बात नहीं, मज़ेदार सीन देखने को मिलेंगे, मज़ेदार सिनेमैटोग्राफी देखने को मिलेगी। मुझे सच में अच्छा लगा जब वो bhediya बनते हैं ना, रीढ़ की हड्डी जिस तरह से अंगड़ाइयाँ लेती हुई दिखाई देती है, वो तो मज़ेदार ही लगा।
ओए
तो इच्छाधारी बने हुए वरुण धवन की एक्टिंग को परखना मज़ेदार होगा, क्योंकि जब जब वरुण धवन थोड़े से ना रोमांटिक वाले शेड से निकल कर थोड़ा अलग किया है, चाहे वो बदलापुर की बात करूं चाहे फिर यहाँ, तब मज़ा आया है। बाकी चॉकलेट बॉय बनने के चक्कर में वो एकदम वो बन गए, ब्लैक मैंगो आती थी ना, ओए होए होए, थोड़ी देर के लिए उसका क्रेज होता था, बाद में मूड खराब, तो वैसी ही उनकी हालत हो गई थी। पर यहाँ उम्मीदें हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या है वो कनेक्शन, क्या कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया है। तीस साल पहले एक मूवी आई थी, आपको याद ही होगा, फिल्म का नाम था जुनून, और ये है दोनों की अगर पिक्चर हम देखें तो उसमें हम नजर आए थे राहुल रॉय, और वो फिल्म सच में बहुत अच्छी थी, अगर आपने देखी होगी तो बहुत अच्छी फिल्म थी वो।
उस फिल्म को
हमारे लिए तो ये ओरिजिनल ही है, हमें बस एक्टिंग अच्छी चाहिए, ग्राफिक अच्छे होने चाहिए, क्योंकि जरूरी नहीं है कि 500 करोड़ रुपया लगा कर ही फिल्म अच्छी बनाई जा सके, 100 करोड़ में भी फिल्म अच्छी बन जाती है।
क्यों
मैं के जी एफ की बात कर रहा हूँ, मैं उस फिल्म पर बात ही नहीं करूंगा बिना फिल्म देखे। हाँ, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लग रही है। बाकी अगर चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही। बोल के जय श्री राम का नाम। मिलेंगे आपसे एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।